हेलो दोस्तों आप सबका अपने इस चैनल पर एक बार फिर स्वागते साथ यो हम इस वीडियो में जानेंगे मुंग फल्ली खाने के महत्वपून फायदे मुंग फल्ली में भरपूर मात्रा में आईरन, केल्शियम, जेंक, बिटामिन B6 और बिटामिन E उपस्थित होते हैं अगर हम मुंग फल्ली का सेवन करते हैं तो हमारे शरीर से कई परेशानियों से चुटकारा मिलता है मुमफली का सेवन करने से यह हमारे शरीर में एनरजी को बनाये रखती है सरदियों के दिनों में मुमफली का सेवन करने से हिर्दई की परेशानिया दूर होती है इसमें कैल्शियम भरपूर होने के कारण यह हमारी हड्डियों को भी मजबूती प्रदान करता है मुंफली एक ऐसा स्वास्त खादपधार्थ है जो हमारा बजन कम करने में मदद करता है मुंफली प्रोटीन, कार्वोहाइडरेड, हेल्दी फैट, फैटी एसीट और आईरन का भी एक उत्तम स्रोत है मुंफली एंटी ऑक्सिडेंट और जरूरी खनिश तत्वों से भी भरपूर होती है जो हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी होते हैं इसका सेवन करने से यह हमारे शरीर की सूजन भी दूर करता है यह टाइप टू डाइबिटीज वाले व्यक्तियों के लिए भी बेहत जादा फाइदे मन्द होता है साथ ही यह कैंसर रोगों के खत्रे को कम करने में मदद करता है अगर गैस और एसीडिटी की परिशानिया होती है तो मूम फल्ली को भिगो कर रख दे और सुभा खाली पेट खा ले क्योंकि मूम फल्ली में कई न्यूट्रियंट्स पोशक्तत्व होते हैं जैसे सेलेनियम, कॉपर, मैकनीज, पोटेशियम, केलशियम, आइरन, आदी मूम फल्ली की तासीर गर्म होती है इसलिए इसका सेवन सर्दियों में जादा किया जाता है मूम फल्ली स्वादिस्ट स्नेक्स में से एक है यह खराब या बुरे कॉलिस्ट्रोल का इस्तर बढ़ने नहीं देता है साथ ही यह पित, पत्री के जोखिमों को कम करने में मदद करता है मूम फल्ली में कैलोरी बहुत अधिक होती है मूम फल्ली खाने से पाचन सकती को बढ़ावा मिलता है और भोजन का पाचन अच्छी तरह से होता है और साथ ही हमारे शरीर में पोशक तत्वों की कमी को भी दूर करता है मूम फल्ली में मोनो अनसेचुरेटेट फैटी असेड होता है जो हमारे शरीर में खराब कोलेस्टरॉल को कम करता है और अच्छे या गुड कोलेस्टरॉल को बढ़ाता है मूम फल्ली पुरुशों के लिए भी बेहत ही जादा फाइदे मंद होती है यह कमर और जोडो के दर्द से राहत दिलाने में मदद करता है साथ ही मास पेशियों को मजबूत बनाता है यह डाइबिटी से भी बचाओ करता है यह हमारी तचा के लिए भी फाइदे मंद होती है मूम फल्ली को गुड के साथ खाने से यह मेटापॉलिस्म को बूस्ट करता है क्योंकि गुड में भी आइरन, पोटेशियम, मैगनीशियम और जिंक तत्व होते हैं यह हमारे शरीर में इंफेक्शन होने से भी बचाओ करता है मूम फल्ली में बीटा के रोटिन एंटी ओक्सिजेंट होता है जो हमारी आखों के स्वास्त के लिए फाइदे मंद होता है यह हमारी याददास्त भी तेज करता है मूम फल्ली का अधिक मातरा में सेवन नहीं करना चाहिए अगर हम मुंफली का सेवन अधिक मातरा में करते हैं तो इससे हमारा पाचन खराव हो सकता है जिस कारण गैस, ऐसेडिटी, कप्च, सीने में जलन, पेट में जलन भी हो सकती है इसलिए हमें मुंफली का एक निशित मातरा में ही सेवन करना है